बहुत बहुत स्वागत, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। पांच बजने को हैं और अब तक की पांच बड़ी खबरों पर हम चर्चा करेंगे। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव का माहौल जोर पकड़ने लगा है। इन सब के बीच कांग्रेस की दिल्ली में महत्वपूर्ण बैठक। मध्य प्रदेश को लेकर ये फैसला किया गया कि नवरात्र में प्रत्याशियों के नाम का ऐलान हो सकता है। छत्तीसगढ़ को लेकर कहा जा रहा है कि बीस सीटों पर पार्टी ने नाम तय कर लिए हैं। अठारह संभावितों के नाम news eighteen के पास हैं। कौन कौन से ये नाम हैं वो भी आगे आपको बताएंगे। बीजेपी के विधायक नारायण त्रिपाठी बीजेपी छोड़ दी है, आगे उनकी क्या रणनीति होगी इस पर भी चर्चा करेंगे। इसके अलावा मुस्लिम धर्म गुरु मौलाना तौकीर रजा फिर विवादों में, उनके बयान पर बीजेपी गुस्से में है, क्या है मामला वो भी बताएंगे। इसके अलावा छत्तीसगढ़ के दौरे पर पहुंचे पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने सरकार पर ताबड़तोड़ हमले किए, क्या कुछ कहा यह भी जानेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कांग्रेस की बैठक की। तो मध्य प्रदेश को लेकर कांग्रेस cec की एक महत्वपूर्ण बैठक हुई और इसमें साठ सीटों पर मंथन हुआ है। बैठक के बाद कांग्रेस के जो प्रभारी हैं Surjewala, वो ये कह रहे हैं कि नवरात्र पर लिस्ट जारी होगी। इसके अलावा कमलनाथ ने यह कहा है कि बैठकों के सिलसिले लगातार चलते रहेंगे, बैठकों के दौर नहीं थमेंगे। तो बैठकों के सिलसिले चलते रहेंगे, नाम लगभग तय है, ऐलान होना बाकी है, अभी और बैठकों के आ, के सिलसिले चलेंगे। पूछा भी गया कमलनाथ से कि बैठकें बहुत हो रही हैं, उन्होंने कहा हां बैठकें होती रहनी चाहिए, लगातार होनी चाहिए। साठ सीटों पर मंथन हुआ है। बैठक के बाद Surjewala ने कहा कि नवरात्र पर लिस्ट जारी होगी। कमलनाथ ने कहा कि बैठकें तो होंगी।
पर चर्चा हुई, बहुत सकारात्मक चर्चा हुई, बहुत सौहार्द के वातावरण में चर्चा हुई और जिस प्रकार से प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष समन्वय बना रहे हैं, ये अपने आप में दर्शाता है कि कांग्रेस पार्टी मध्य प्रदेश में एक एक अप्रत्याशित जीत की ओर कदम बढ़ा रही है। दो उदाहरण आपके सामने हैं, एक भाजपा की सरफुटव्वल का है, एक भाजपा की घबराहट और छटपटाहट का है और एक आत्मविश्वास का है। वो आत्मविश्वास जो है साढ़े आठ करोड़ मध्य प्रदेश की जनता के आशीर्वाद का है। वो आत्मविश्वास जो है मध्य प्रदेश के साढ़े आठ करोड़ लोगों का जन आक्रोश जो भाजपा पर फूट रहा है उसके खिलाफ है।
अभी हमने लगभग साठ सीटों पर चर्चा करी है, फिर से मीटिंग होगी हमारी। आ, अभी हमारी स्क्रीनिंग कमेटी इसके बाद फ़ौरन है, जो हमारी प्रदेश की स्क्रीनिंग कमेटी है, उसके बाद फिर से हम लोग चर्चा करेंगे, तभी लिस्ट फाइनल करेंगे। हम श्राद्ध के बाद अपनी लिस्ट अनाउंस करेंगे। तो उस रफ्तार से हम चल रहे हैं ताकि पंद्रह तारीख को हम अपनी लिस्ट अनाउंस कर सकें। और जितनी चर्चा होए उतना अच्छा है, क्योंकि बहुत सारी नई चीज़ें उभर के आती हैं।
तो जितनी चर्चा होए उतना अच्छा है। इधर CEC की बैठक के बाद मध्य प्रदेश congress के नेताओं की एक और बैठक हुई। congress वॉर रूम में चुनाव को लेकर रणनीति पर मंथन हुआ है। इसमें congress के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं कमलनाथ वो थे, रणदीप Surjewala वो शामिल हुए, दिग्विजय सिंह, सुरेश पचौरी, अजय सिंह, कांतिलाल भूरिया, ऐसे जो तमाम दिग्गज हैं congress के, मध्य प्रदेश congress के, वो इस बैठक में शामिल हुए हैं। छत्तीसगढ़ में congress के बीस प्रत्याशियों के नाम लगभग तय किए जाने की बात सामने आ रही है। एक और खास बात, news eighteen के पास है बीस संभावित उम्मीदवारों की लिस्ट, नाम भी आपको बता रहे हैं। सीएम भूपेश बघेल को पाटन, टी एस सिंहदेव अंबिकापुर से, शिव डहरिया आरंग, अनिला भेड़िया बालोद, उमेश पटेल खरसिया, ये पटेल परिवार की पारंपरिक सीट है, ताम्रध्वज साहू दुर्ग पारंपरिक सीट, जयसिंह अग्रवाल कोरबा से इन्हें टिकट मिल सकता है। news eighteen के पास संभावित उम्मीदवारों की सूची नीचे आप देख रहे हैं। congress के बीस उम्मीदवार, भूपेश बघेल पाटन, उनके सामने होंगे भतीजे सांसद बघेल, टी एस सिंहदेव अंबिकापुर, यहीं से टी एस सिंहदेव चुनाव लड़ते हैं, अनिला भेड़िया बालोद से, उमेश पटेल, पटेल परिवार की पारंपर पारंपरिक सीट इसे कहा जाता है, दबदबा इस सीट पर पटेल परिवार का, खरसिया से उमेश पटेल, तो इन्हें मिल सकता है टिकट। congress के ये बीस उम्मीदवार लगभग तय माने जा रहे हैं। news eighteen लगातार आपको ये सूची बीस नाम बता रहा है। एक वजह यह भी है कि ये वो नाम है, इनमें से ज्यादातर वो नाम है जहां सिंगल नाम का पैनल है। चरणदास महंत सक्ती, शैलेश पांडे बिलासपुर, अमरजीत भगत सीतापुर, विकास उपाध्याय रायपुर पश्चिम, यहीं से विकास अभी विधायक भी हैं और टीम राहुल के तौर पर उन्हें देखा जाता है। पंकज शर्मा या सत्यनारायण शर्मा रायपुर ग्रामीण, अंबिका सिंह देव बैकुंठपुर, अरुण वोरा दुर्ग शहर, वोरा परिवार की सीट, अमितेश शुक्ल राजिम, जहां से वो विधायक भी है, रविंद्र चौबे साजा, ये हमने आपको बहुत पहले बता दिया था, सिंगल नाम है रविंद्र चौबे, मोतीलाल देवांगन या राम सुंदर दास जांजगीर चांपा, अरुण वोरा दुर्ग शहर, अटल श्रीवास्तव कोटा। ये वो बीस नाम जहां ज्यादा पेंच नहीं है। कुछ नाम, कुछ कुछ सीट ऐसी भी है जहां दो नाम का पैनल गया है।
तो चुनाव से, छत्तीसगढ़ चुनाव से जुड़ी सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। एक बार फिर फटाफट जान लीजिए। भूपेश बघेल पाटन पारंपरिक सीट है, टी एस सिंहदेव अंबिकापुर, यहीं से सिंहदेव चुनाव लड़ते हैं, टी एस बाबा, शिव डहरिया आरंग, अनिला भेड़िया बालोद, उमेश पटेल खरसिया, ताम्रध्वज साहू दुर्ग, जय सिंह अग्रवाल कोरबा, चरणदास महंत सक्ती, शैलेश पांडे बिलासपुर, अमरजीत भगत सीतापुर, विकास उपाध्याय रायपुर पश्चिम, पंकज शर्मा, सत्यनारायण शर्मा रायपुर ग्रामीण से, अंबिका सिंहदेव बैकुंठपुर, अरुण वोरा दुर्ग शहर, अमितेश शुक्ल राजिम, रविंद्र चौबे साजा। तो ये वो नाम है जो हम लगातार आपको बता रहे हैं, ये बीस नाम है। बात मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश में भी मां शारदा की नगरी मैहर की। मैहर के विधायक है नारायण त्रिपाठी, उन्होंने विधायक पद और बीजेपी की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने यह भी कहा कि आगे की रणनीति बहुत जल्द बनेगी। अटकलें यह भी लगाई जा रही हैं कि क्या त्रिपाठी कांग्रेस के हो सकते हैं। इस तरह की बातें भी सियासी गलियारों में चल रही हैं।
लेकर आपका राजनीतिक उद्देश्य क्या है?
बिंद का पुनर्निर्माण कराना, बिंद के बाल बच्चों को बेहतर भविष्य बनाना, बिंद में राम राज्य की स्थापना करना और राजनीति का मेरा पहला उद्देश्य है कि भारतीय जनता पार्टी का बिंद क्षेत्र में, मध्य प्रदेश में तो जा ही रही है, बिंद क्षेत्र में या जो बिंद का हमारा शहडोल और रीवा संभाग की तीस सीट है, उन सीटों में भारतीय जनता पार्टी का एक भी सदस्य चुनाव जीत के ना आए, ये पहला हमारा संकल्प है।
आपकी विंध्य पार्टी क्या चुनाव मैदान में नजर आएगी?
इस विषय में फिर बोला कि मैहर में जाने के बाद ही तय कर पाऊंगा, इसलिए कि मैहर के बिना मैं कुछ फैसला कर नहीं पाऊंगा। सोलह को जाऊंगा, सोलह की शाम को वहां जाने के बाद जो जो सवाल करेंगे एक एक सवाल का जवाब दूंगा।
और त्रिपाठी के भाजपा छोड़ने को लेकर कांग्रेस मीडिया विभाग के अध्यक्ष के के मिश्रा ने कहा कि कोई भी स्वाभिमानी नेता अब बीजेपी में नहीं रहेगा। उनकी माने तो अभी कई और नेता भाजपा छोड़ेंगे। हालांकि क्या नारायण त्रिपाठी कांग्रेस में शामिल होंगे, इस पर मिश्रा बचते नजर आए।
कोई भी समझदार आदमी जिसमें कुछ सम्मान और विचार शेष है, वह भारतीय जनता पार्टी में नहीं रह सकता है। जो भी स्वाभिमानी हैं, इज्जतदार हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के फरेब और छल से बाहर निकलना चाह रहे हैं। उसमें आदरणीय नारायण त्रिपाठी जी भी एक हैं और अभी आगे आगे देखिए और कितने निकलते हैं।
मुस्लिम धर्मगुरु मौलाना तौकीर रजा ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। तौकीर रजा ने पीएम मोदी को लेकर अपशब्दों का इस्तेमाल किया। उन्होंने पीएम मोदी को जालिम इंसान कहा। दरअसल तौकीर रजा ने भारत सरकार द्वारा इजराइल का समर्थन किए जाने पर नाराजगी जताई, हमास को आतंकवादी संगठन मानने से इनकार कर दिया। इसके अलावा तौकीर रजा ने उनतीस अक्टूबर को दिल्ली में एक मुस्लिम महापंचायत भी बुलाई है।
नहीं, जालिम का साथ देना अगर अच्छी बात है तो नरेंद्र मोदी की जितनी हिमायत की जाए वो कम है, क्योंकि नरेंद्र मोदी भी जालिम हैं और इजराइल भी जालिम है, तो जालिम को जालिम के साथ जाना चाहिए।
आजम ने तो यह कहा कि हमास एक आतंकवादी हमला किया उसने।
आतंकवादी तो नरेंद्र मोदी खुद हैं, हमारे देश में आतंकवाद फैलाने का काम करते हैं। आतंकवादी को चारों तरफ आतंक, हिंदुस्तान का मुसलमान क्या आतंकवादी नहीं है? क्या हिंदुस्तान के मुसलमानों को आतंकवादी नहीं कहा जाता है?
हमास को लेकर जो
हमास हमास आतंकवादी कैसे हो गया? कौन, किस पैमाने से नरेंद्र मोदी ने यह तय कर लिया कि हमास आतंकवादी है? जो सवाल नरेंद्र मोदी से करना चाहिए आप वो मुझसे कर रहे हो।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर मुस्लिम धर्मगुरु मौलाना तौकीर रजा के इस विवादित बयान को लेकर बीजेपी के प्रवक्ता दुर्गेश केसरवानी, उन्होंने भी पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी की बराबरी कोई और नहीं कर सकता और इस तरह का बयान किसी को भी नहीं देना चाहिए।
आज जब पूरा विश्व आतंकवाद के विरोध में खड़ा है, उसकी निंदा कर रहा है, तो ये तौकीर राजा कौन है? क्या उनको मालूम नहीं है क्या विश्व के लोकप्रिय नेता हैं माननीय मोदी जी, जिनके साथ एक सौ चालीस करोड़ हिंदुस्तानियों की दुआएं, प्रेम, प्यार साथ उनके रहता है। वो कितनी ही बैठ के ये बातें कर लें, माननीय मोदी जी का कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता है, क्योंकि उनके साथ देशवासियों का दुआएं उनके साथ मोदी जी के साथ हैं। ये तौकीर रजा, खड़गे जी, सोनिया जी कितने ही अपशब्द बोल लें, पर देश इनको अच्छा नहीं मानता है और देश भली भांति समझता है कि ये कोई भी आदमी मोदी जी की बराबरी नहीं कर रहा है, इसलिए अपशब्द कहे।
इधर पूर्व केंद्रीय मंत्री और सांसद रविशंकर प्रसाद छत्तीसगढ़ के दौरे पर रहे। यहां वो धरसीवा, आरंग, अभनपुर के दौरे पर जाएंगे। दौरे से पहले मीडिया से बातचीत उन्होंने की। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि छत्तीसगढ़ दिल्ली यानी कांग्रेस के लिए ए टी एम बन गया है। छत्तीसगढ़ में जो हालात हैं उसमें तो राज्य सरकार ने जानवरों के चारे तक गायब कर दिया है, गोबर खरीदी तक में घोटाला कर दिया। अब जनता को जवाब तो देना पड़ेगा। बीजेपी लगातार इस पर सवाल पूछती रहेगी।
अजीत जोगी जी भी दिल्ली को फिट रखते थे अपनी पार्टी में, हाँ, और यहां तो ए टी एम ही खुला हुआ है, तो क्या कहने। गोठान का जो मैंने घपला देखा तो मुझे चारा घोटाले के घपले की याद आ गई। अब गोबर पर भी तस्करी क्या है, कहीं तो छोड़िए, कितना करेंगे आप। हमारे मित्रों ने इस विषय को उठाया है, कहीं तो एक जगह छोड़ना चाहिए ना। अब मुझे यह मालूम नहीं था कि कैंडी क्रश भी इतना लोकप्रिय हो जाएगा। सुबह आते ही हमारे मित्रों ने कहा ये कैंडी क्रश क्या है, मैं दिल्ली में पढ़ा था, जरा मुझे बताया जाए। भूपेश बाबू, आपको गेमिंग ऐप से इतना प्यार क्यों है, ये सवाल तो मैं जरूर उठाऊंगा आज। मैं रिपीट कर रहा हूं, भूपेश बाबू आपको गेमिंग ऐप से इतना प्यार क्यों है? जब इस मामले की मैं तहकीकात कर रहा था तो मुझे महादेव ऐप की कहानी बताई गई, और इसीलिए मैंने कहा कि छत्तीसगढ़ से मुझे प्यार है। तो जब मैंने महादेव ऐप के बारे में सुना, कहा कि भिलाई का एक नौजवान दो सौ करोड़ खर्चा कर रहा है दुबई में अपनी शादी में, ये तो कमाल की चीज है भाई साहब।
आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद बीजेपी और कांग्रेस के विधि प्रकोष्ठ के सिपाही भी चुनावी रैलियों पर नजर जमाए बैठे हैं। इसी के तहत बीजेपी विधि प्रकोष्ठ ने कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी पर आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करने को लेकर चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज करवाई है। इस मामले में चुनाव आयोग ने शिकायत दर्ज कर पड़ताल शुरू कर दी है। दरअसल बारह अक्टूबर को मंडला में जनाक्रोश रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने बच्चों को पांच सौ से पंद्रह सौ रुपए तक देने की घोषणा की। साथ ही साथ एक करोड़ विद्यार्थियों को मुफ्त पढ़ने का ऐलान भी मंच से किया। इस बयान के विरोध में भाजपा विधि प्रकोष्ठ ने चुनाव आयोग दिल्ली में शिकायत दर्ज करवाई है।
देखिए, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव होने को हैं और जैसे ही चुनाव की तारीखों की घोषणा होती है तभी से आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है और जन प्रतिनिधित्व कानून जो है पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट उन्नीस सौ इक्यावन, इस कानून के अंतर्गत क्लियर कट कहा गया है कि जब आदर्श आचार संहिता लगी हो तो कोई इसी किसी भी प्रकार की इसमें की घोषणाएं नहीं की जा सकती है जो रुपए बांटने से संबंधित हो। कल दिनांक बारह अक्टूबर को कांग्रेस की महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी ने मंडला जिले में जिस प्रकार से बच्चों के लिए घोषणाएं की कि एक हज़ार रुपये देंगे या पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे, तो ये जो घोषणा है ये सीधे सीधे मतदाताओं को प्रलोभित करने की घोषणा है और ये सीधे सीधे और स्पष्ट रूप से आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है और मध्य प्रदेश प्रतिनिधित्व कानून का भी उल्लंघन है। इस वजह से मेरे द्वारा एक शिकायत अभी प्रेषित की गई थी चुनाव आयोग नई दिल्ली को निर्वाचन सदन में, और वह मामला दर्ज हुआ है और जांच प्रारंभ कर दी गई है।
तो अब दोनों ही पार्टियों के कानून के जानकार भी अपने अपने तरीके से एक्टिव हो गए हैं। इंदौर आपको लिए चलेंगे, सहयोगी मिथिलेश हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे और ज्यादा आप चर्चा करेंगे इससे लेकर। मिथिलेश हमारे साथ इंदौर से जुड़ेंगे, मिथिलेश आपको नजर भी आ रहे होंगे। मिथिलेश, आचार संहिता लागू और अब दोनों पार्टियों का ध्यान एक दूसरे के बयानों पर, ऐलानों पर, इन सब के बीच प्रियंका गांधी के खिलाफ शिकायत पहुंच भी गई। जी
देखिए, मंडला पहुंचती हैं congress की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी, उसके बाद वो ऐलान कर देती हैं, चुनावी महासमर चल रहा है इस समय, और उसमें वो कहती हैं कि पहली से लेकर आठवीं तक के बच्चों को पाँच सौ रुपये दिया जाएगा, आठवीं के बाद नौवीं से और दसवीं के जो बच्चे उन्हें हजार रुपये दिया जाएगा और ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों को पंद्रह सौ रुपये दिया जाएगा। इसके साथ ही एक करोड़ बच्चों को मुफ्त में शिक्षा दी जाएगी। पढ़ो और पढ़ाओ योजना congress की सरकार बनते ही लागू कर दी जाएगी। इस बयान को लेकर भाजपा के विधि प्रकोष्ठ ने शिकायत की है और सीधा मुख्य निर्वाचन आयोग को दिल्ली में शिकायत की गई है कि इस प्रकार का जो बयान दिया गया है मध्य प्रदेश में आदर्श आचार संहिता लग चुकी है, क्योंकि चुनाव की तारीखें तय हो चुकी है, सत्रह नवंबर को चुनाव होना है और जब आदर्श आचार संहिता लग चुकी है तो इस प्रकार के बयान कोई भी राजनीतिक दल से नहीं दिया जा सकता है। ये सीधा सीधा इस प्रकार का जो बयान है ये मतदाताओं को प्रलोभित प्रलोभित करने वाला बयान होता है।
जी
तो इस पूरे मामले में शिकायत कर दी गई है। कहीं ना कहीं से अब congress की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। और देखिए, चुनावी सफर शुरू हो चुका है और लगातार अब इस प्रकार की इस जो बयानी बयानबाजी है या घोषणा है उसमें सभी राजनीतिक दलों के लोग जो है ध्यान रखेंगे, उनके जो विधि प्रकोष्ठ के लोग हैं उस प्रकार के जो घोषणाओं पर ध्यान रखेंगे।
जी
हालांकि भाजपा विधि प्रकोष्ठ ने इसकी पूरी शिकायत कर दी है। उनका कहना है ये गलत था, आदर्श आचार आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है और उल्लंघन की शिकायत कर दी गई है। इस पूरे मामले में जांच की बात भी कही जा रही है।
जी जी हालांकि बयान देने में नेता सिद्धहस्त होते हैं, कब किसकी जबान से जाने कौन सा ऐलान टपक पड़े, congress की भी नजर लगातार होगी तो मिथिलेश?
हाँ जी बिल्कुल, इसके में congress के रिएक्शन भी आया है। congress का कहना है कि जो congress के वादे हैं वो चुनावी वादे नहीं होते हैं, जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं, जनता के साथ जो घोषणाएं की गई हैं वो जनता के लिए किया गया है।
ठीक
तो इस प्रकार के बयानबाजी भी सामने आ रही है।
ठीक
लेकिन इस पूरे मामला में भाजपा विधि प्रकोष्ठ की तरफ से शिकायत कर दिया गया, कहा कि इस प्रकार के बयानबाजी सीधा मतदाताओं को प्रलोभित करने वाला है, इसलिए आदर्श आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है।
जी जी बिल्कुल ठीक। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद मिथिलेश आपका इस तमाम जानकारी के लिए। मिथिलेश को हम सुन रहे थे और इन सब के बीच एक बड़ी खबर इस वक्त रतलाम से मिल रही है। रतलाम में बड़ा हादसा, कार में आग लगी है। अच्छी बात यह कि हादसे में किसी तरह की जनहानि नहीं। कार आप देख पा रहे हैं एस यू वी, बड़ी कार है ये, हादसे में किसी तरह की जनहानि नहीं हुई है। बीमा हॉस्पिटल के पास की घटना है। अच्छी बात एक और रही कि फायर फाइटर्स पहुंच गए और उसके बाद इन्होंने इस आग पर काबू पा लिया। आग देखते ही देखते फैलती चली गई। एस यू वी सेगमेंट की एक गाड़ी, बीमा हॉस्पिटल के पास की ये पूरी घटना है, स्टेशन रोड का मामला। दमकल ने आग पर काबू पा लिया, कार में आग लगी, और किसी तरह की जनहानि नहीं। सबसे अच्छी बात ये, लगातार कार में, गाड़ियों में, दोपहिया वाहनों में आग लगने की बढ़ती घटनाओं के बीच ये तस्वीर news eighteen Madhya Pradesh Chhattisgarh पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख रहे हैं। दमकल ने आग पर काबू पा लिया है। रतलाम में कार जलकर खाक, दमकलें पहुंची, आग पर काबू पाया गया, तब तक काफी नुकसान हो चुका था। कार को अपनी चपेट में यह आग ले चुकी थी। और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।